खबरदार, अब आप देशी नहीं विदेशी हथियारों से मारे जा सकते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में दिन प्रतिदिन विदेशी हथियारों का चलन बढ़ता जा रहा है। प्रदेश में ऐसे कई सारे मर्डर केस हुए हैं जिनमें विदेशी हथियारों का इस्तेमाल बखूबी हुआ है। लेकिन यहां एक सवाल जरूर खड़ा होता है कि आखिर ये विदेशी हथियार प्रदेश के अंदर आए तो आए कैसे है। एक तरफ प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ और बीजेपी के सभी नेता प्रदेश को गुंडा मुक्त राज्य बनाने का ढिंढोरा पीटते हैं, दूसरी तरफ प्रदेश में हो रही इस तरीके की वारदातें उनके द्वारा पीटे गए ढिंढोरे को पलीता लगाती हुई नजर आती हैं। नमस्कार, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं khabardar show. आज के शो में हम आपको बताने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर ऐसी कौन सी हत्याएं हुई हैं जो विदेशी असलहे से की गई हैं। सबसे पहले हम जीवा हत्याकांड की बात करते हैं, जिसको कुछ दिन पूर्व ही हत्यारे ने अंजाम दिया था, जिसमें विदेशी मैग्नम अल्फा रिवॉल्वर का इस्तेमाल किया गया। यह उत्तर प्रदेश के अंदर मैग्नम अल्फा रिवॉल्वर से की हुई पहली वारदात है। इससे पहले अजीत सिंह मिराज और मुकीम काला के कत्ल में भी जिगाना पिस्टल का इस्तेमाल हुआ था। अतीक व अशरफ पर भी जिगाना व गिरसान से गोलियां बरसाई गई थी। संजीव माहेश्वरी उर्फ जीवा को जिस चेकोस्लोवाकिया की मैग्नम अल्फा point three five seven bore की रिवॉल्वर से गोली मारी गई, उसका यूपी में किसी वारदात में पहली बार इस्तेमाल किया गया था। प्रदेश में लगातार विदेशी असलहों का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है और ये बड़े चिंता की बात है। इससे पहले अतीक, अशरफ, मिराज, मुकीम काला और अजीत सिंह जैसे हत्याकांड में जिगाना और गिरसान पिस्टल का इस्तेमाल किया गया था। इन विदेशी हथियारों की सप्लाई कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़े तस्कर कर रहे हैं। ऐसे में आशंका है कि इसी गिरोह से जुड़े तस्करों के जरिए शूटर विजय यादव को रिवॉल्वर मुहैया कराई गई। प्रयागराज में माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ अहमद की हत्या तुर्की की जिगाना व गिरसान पिस्टल का इस्तेमाल किया गया था। अजीत सिंह हत्याकांड में भी जिगाना का ही इस्तेमाल हुआ था। वहीं अब सात जून को लखनऊ के S C S T court में गैंगस्टर संजीव माहेश्वरी उर्फ जीवा हत्याकांड को चेकोस्लोवाकिया की मैग्नम अल्फा point three five seven bore की रिवॉल्वर से इस हत्या को अंजाम दिया गया। सूत्रों के मुताबिक लॉरेंस बिश्नोई गैंग बड़े पैमाने पर इस तरह के विदेशी हथियारों की सप्लाई करता है। Sidhu Moose wala hatyakand में भी विदेशी असलहों का ही इस्तेमाल किया गया था। एक टीवी इंटरव्यू में लॉरेंस ने कबूला था कि यूपी में उसके गिरोह के लोगों ने इन हथियारों को मुहैया कराया था। आशंका है कि विजय को ऐसे ही तस्करों ने तो नहीं असलहा मुहैया कराया।
जिन वारदातों में जिगाना, गिरसान पिस्टल और अब मैग्नम अल्फा point three five seven bore की रिवॉल्वर का इस्तेमाल हुआ है, उसमें शूटर ने सभी टारगेट को मार गिराया है। पलक झपकते इन विदेशी हथियारों से ताबड़तोड़ फायरिंग होती है। इनका इस्तेमाल इसीलिए किया जा रहा है जिससे किसी भी तरह की चूक की गुंजाइश न रहे। विदेशी असलहों की सप्लाई लगातार की जा रही है। जब वारदात होती है तब पता चलता है कि किस विदेशी असलहे का इस्तेमाल हुआ है, किस तरह से उसकी सप्लाई की गई। पिछले दो साल में इन असलहों का कई सारी वारदातों में इस्तेमाल होने के बावजूद पुलिस जांच व सुरक्षा एजेंसियां तस्करों के नेटवर्क को ध्वस्त नहीं कर पा रही हैं। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? आपको बता दें कि पुलिस हिरासत में लखनऊ के S C S T court room में बुधवार दोपहर बाद मुख्तार अंसारी के बेहद करीबी कुख्यात अपराधी संजीव माहेश्वरी उर्फ जीवा की हत्या कर दी गई। वकील के लिबास में आए हमलावर ने कोर्ट रूम में ही रिवॉल्वर से ताबड़तोड़ छह राउंड फायरिंग की थी। ऐसे में किस पर भरोसा कीजिएगा, क्योंकि कभी अपराधी मीडिया कर्मी के भेष में आते हैं तो कहीं वकील के भेष में, और असलाह भी देसी नहीं विदेशी। इस हत्याकांड के दौरान दो पुलिसकर्मियों ने एक डेढ़ साल की बच्ची और उसकी मां को भी गोली मारी थी। जीवा पर हमलावर ने पीछे से फायरिंग की। वारदात के बाद वकीलों ने दौड़कर हमलावर को दबोच लिया और पीटकर पुलिस को सौंप दिया। घायलों को ट्रामा में भर्ती कराया गया। लेकिन इस सबके पीछे वजह क्या थी और ये वारदात एक के बाद एक विदेशी असलहों से क्यों की जा रही है? वारदात के बाद आक्रोशित वकीलों ने प्रदर्शन कर पथराव भी किया, जिसमें ए सी पी चौक का सर फट गया, कई वाहन भी क्षतिग्रस्त हो गए। आला अधिकारी भारी पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे, लेकिन तब तक सब मामला शांत हो चुका था। अब बात यह आती है कि हमें खबरदार किससे होना है, विदेश से आ रहे असलाहों से या जो लोग इन असलाहों को सप्लाई कर रहे हैं उनसे, या फिर हमारे देश में जो लोग उनका साथ दे रहे हैं उनसे। फिलहाल खबरदार आपको रहना है इन सभी से और अपने आसपास होने वाली हर वो चीज से जो आपको संदिग्ध लगती है। इसी तरह की और तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत प्रेम पूर्वक शुक्रिया, धन्यवाद। और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आती है तो। बहुत बहुत शुक्रिया।